कुरूना से हो रही मौत के चलते शम्शान घाटों पर लाइने लगी पड़ी हैं और कुछ लोग ऐसे समय में भी अपना फाइदा देख रहे हैं हरिद्वार के चंडी घाट से शम्शान घाट पर एक मुर्दे को जलाने का पूरा पैकेज सिस्टम बना दिया गया है हरिद्वार के चंडी घाट से शम्शान घाट पर मुर्दे की लकड़ी, म्रत शरीर के लिए पंडित, देसी घी, नाई सहित, अन्य तमाम सुविधाएं एक पैकेज में मिल रही हैं शम्शान घाट की विवस्ता समालने वाले मान सिंग का कहना है कि यहाँ पर सब संसकार करने वाले लोगों को एक ही जगह पर सारी सुवधाय प्लब्द कराई जा रही हैं कई बार ऐसा भी होता है कि लोग शब को जलता छोड़ कर चले जाते हैं जब कि इस वक्त ज्यादत और बॉड़ी कोरोना वाइरस की आ रही हैं जिनको जलाने में ज्यादा लख्रिया लग रही हैं लेकिन हम दोवारा किसी से पैसे नहीं मांगते और जब तक म्रत शरी अस्ती में तबदील ना हो जाए तब तक जितनी भी लख्रियां लगें हम उतने ही पैसे में लगाते हैं इनका कहना है कि इस वक्त महमारी के दौर में ज्यादा शब आ रहे हैं कोरोना की ही अगर बात की जाए तो लगबख हर रोज आठ से दस शबों का अन्तिम संसकार यहां पर खूर रहा है और अलग-अलग जगाव से आने वाले शबों की संख्या अलग है इसी लिए 3600 पहले भी इतने भी था इतने भी तब नीचे की ने चलते हैं यहां पर पूरी चल जाती है तो बाइद वे कभी ने जले हो लगड़ी हमारे जो यहां पर जलाने वाले होते हैं उनकी डूटी है कि हो ले जाए कोई पैसा हो ने दे जाए जाए तो थोड़ा जादा लग जात में कुरोनम हमारी की वजह से साथ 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 कई पड़ोसी राज्यू से भी मृत्तकों के शब को हरिद्वार लाकर शम्शान घाट पर जलाये जा रहा है। इसको लेका हरिद्वार चंडी गर्ग शम्शान घाट पर चिता को जलाने के लिए एक पैकेज की विवस्ता कर दी गई है और इसमें परिवार जनों को हर सुविधा दी जा रही है जिसमें शब को जलाने से लेकर तमाम अन्य निया करम कराये जा रहे हैं। आरिद्वार से नियूस्वाल इंडिया करिया इसार राशकी भीपोर्ट